नमस्कार साथियो जैन जैभरत स्वागत अब सभी का अलेक्जाम प्लेस पे दोस्तों दोस्तों पी रेडियो के लिए मैंने प्लेस में आपको कंप्लीट कोर्स मिल रहा है अब कोई लगता है रिगार्डिंग पोई कोई कोश्चन में तो हम मुझे वाट्सप भी कर सकते हैं आप मुझे फेस्बूप इस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं चलिए तो अब हम यहां से कोशन दिसक्राश करना शुरू करते हैं अगला प्रस्चन देखे हैं प्यारे साथिए अगला प्रस्चन देखते हैं कि अपर गॉंडवाना शेल समूंग को सत्पुडप छेत्र में किस नाम से पुकारा जाता है तो चोगान जवलपूर इस्टर आए वंबा दोनो या फिर इनमें से कोई नहीं तो यहां पर question पूछ रहा है by what name is the upper गुंडवाना rock group called in the सत्पुड़ा region चौगान जवलपुर लेवल बोथ A and B none of these तो मद्द्परदेश जो है जैसा कि पिछली क्लास में हमने देखा मद्द्परदेश जो है गुंडवाना सेल समू का हिस्सा है तो lower गुंडवाना सेल समू में इसको जो है क्या किया गया है वरगी करत किया गया है इसको divide किया गया है ये सेल समू प्रदेश को दो शेत्रों यथा सत्पुला तथा बगेलखन के पठार में जो है बाटाता है सत्पुला छेतर में अपर गोंडवाना सेल समू को चोगान तथा जवलपुर इस्तर के नाम से जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है चोगान और जवलपुर इस्तर के नाम से इसको यहाँ पर जाना जाता है सत्पुड़ा छेत्र में जो हमारी अपर गोंडवाना की क्या है शेल समू है या रॉक समू है ठीक है तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर यह हो जाएगा और यहीं पर जवेरा आपकी जो है एक अमारी जो है विधान सवाबी है ठीक है तो जवेरा जो है इसकी अगर हम बात करें तो जवेरा का गुम्बत जो है हमारा यह मद्य उच्च प्रदेश के में जो है आता है पांच भागों में बाटा गया है हमने पढ़ा वहाँ पर उस इनी में से एक कगार भूमी विंधियन स्कॉपलेंड है भांडेर पठार से दक्षण की ओर चलने पर जवेरा का गुम्बत मिलता है कहां से जो भांडेर का पठार है उससे जब आप दक्षण की ओर आएंगे नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहां पर क्या मिलेगा यह यहां पर जवेरा का गुम्बत मिलेगा और अगर हम इस गुम्बत की बात करें तो लगभग 29 किलो मीटर 29 किलो मीटर लंबा है और 13 किलो मीटर जो है यह चोड़ा है यहां पर इसकी चोड़ाई है जवेरा के गुम्बत की किसकी जवेरा के गुम्बत की अगला प्रस्थन ह हमारा अभिभाजत मद्द प्रदेश कितने प्राकृतिक भागों में बटा हुआ था अब यह यहां पर अभिभाजत मद्द प्रदेश की बात कर रहा है यानि उस मद्द प्रदेश की बात कर रहा है जिसकी सिमाएं यथा साथ राज्यों को इसपर्ष करती थी किसको साथ राज्यों को इसपर्ष करती थी जैसा कि हमने अपने पिछले questions में देखा कि अभी हमने देखा 5 में लगती है तो ये आपका UP हो गया गुजरात हो महरास्त्र हो गया इसके अलावा आपका जो है राजस्थान हो गया फिर हमारा आंद्रप्रदेश हो गया आंद्रप्रदेश के अलावा हमारा क्या हो गया ओडिसा हो गया और ओडिसा के अलावा हमारा क्या हो गया बिहार हो गया तो इन साथ राज्यों को हमारे मद्रदेश की सीमा जो है यह विभाजन से पहले इस पर्ष करती थी तो यह पूछ रहा है कि आविभाजित मद्ध प्रदेश कितने प्राकृतिक भागों में बटा हुआ था तो इसका करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा साथ क्या हो जाएगा साथ हो जाएगा ठीक है तो 2000 में मद्ध प्रदेश का बेभाजन कर नया रज ay क्या बनाया गया 36 गड़ विभाजन से पूर्व मद्ध प्रदेश नौ प्राकृतिक भागों में बटा हुआ था अगर वर्तमान की बात करें तो अब साथ है यह था मद्ध पठार, बुंदेल खंड का पठार, मालवा का पठार, रीवा पन्ना का पठार, नर्वदा सोन की घाटी, सत्पुडा मैकल की स्रेडी हो गई और बगेल खंड का पठार इन भागों में जो है बटा हुआ था ठीक है तो मद्ध भारत का पठार, बुंदेल खन का पठार, मालवा का पठार, रीवा पन्ना, नर्वदा सोन गाटी, सत्पुडा मैकल सेडी तथा बगेल खन का पठार, इन प्राकृतिक प्रभागों में जो है, अभी हमारा मद्ध प्रदेश क्या है, बटा हुआ है, वहीं अगर ह देखते हैं, निम्ने मैं से किसे गंगा तथा नर्वदा का जल दिभाजक माना जाता है, गंगा और नर्वदा, किसका गंगा और नर्वदा जो है, इसका जल विभाजन का काम जो है, ये कौन करता है, कैमूर कागार करता है, या फिर भांडेर की कागार करती है, ये और भी दोनों करती है जल विभाजक मतलब जल को विभाजित करने कार जो है ये आपका गंगा तथा नर्वदा का कौन सी जो है स्रेणी आपकी करती है यहाँ पर तो आपकी रीवा पन्ना पठार के अंतर का ताने वाली कैमूर और भांडेर का कार जो है ये गंगा और नर्वदा का जल्विभाजक का कारे करती हैं क्या करती हैं जल्विभाजक का कारे जो हैं ये करती हैं कौन सी कैमूर और भांडेर का गार यहां पर ठीक है चलिए अगला देखे हैं प्रशन हम अगला प्रशन देखे हैं हम यहां पर इसका correct answer हमारा क्या हो जाएगा A और B दोनों हो जाएग तो select the true statement regarding सत्पुडा माउंटेन तो भाई जो सत्पुडा माउंटेन है अमारी सत्पुडा परवस्रिनी है इसके बारे में सत्थ जो है बात उसको हमें यहाँ पर चाटना है चुनना है तो सत्पुडा परवत की लंबाई 1120 किलो मीटर है इसमें पस्चिम में राजपीपला की पहाडी है यह नर्वदान अदी के दक्ष्ण में पस्चिम से पूर्व में इस्थित है या फिर आपके उपरोक्त सभी के सभी कतन यहाँ पर सही है तो हमारे उपरोक्त सभी के सभी कतन यहाँ पर क्या हो जाएंगे सही हो जाएंगे क्योंकि हमारा मद्धप्रदेश जो है इसमें जो हमारी सत्पड़ा माउंटेन है इसकी लंबाई 1120 किलो मीटर है और यहीं पर अगर हम देखते हैं तो हमें मद्धप्रदेश की सबसे ऊची चोटी कौन सी मद्धप्रदेश की सबसे ऊची चोटी जो है हमार यह कहां पर मिलेगी यह मिलेगी महादेव परवत पर कहां पर इसी की महादेव परवत पर मिलेगी हाइट इसकी कित्ती हो जाएगी 1350 मीटर हो जाएगी कौन से जिले के अंतरगत आ जाएगी भाई तो वर्तमान जो हमारा नर्वदापुरम जिला है जिसे हम पहले के नाम से जानते थे और जो की मद्रदेश का सबसे नवीनतम संभाग है जिसको 2008 में क्या किया गया बनाया गया और एक मात्र ऐसा संभाग एक मात्र ऐसा संभाग मद्वर्देश का जिसके संभाग के नाम पर ही उसके जिले का नाम है तो ये चीजे यहाँ पर हो जाती है इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका महादेब परवत हो गया नर्वधापुरम हुशंगाबाद हो गया यहीं पर आपको अपसरा जलप्रपाद, डचल जलप्रपाद और भी फॉल यह सारी चीजें भी मिल जाती हैं यहाँ पर आपका जो है फुशंगा बाद जो है यह आपका यहाँ पर विस्तृत है तो इसके पस्चिम में कौन सी पहाडिया है राज पीपला की पहाडिया है यह नर्वदा नदी के दक्षण में पस्चिम से पूर्व की और अवस्थित है याने की कैसे इसको समझेंगे इसको मैब बना के समझ लेते हैं यह रहा हमारी नर्वदा नदी माल लो और यह हो गया ह हमारा विंदिया चल माउंटेन और यह हो गया हमारा सत्पुड़ा माउंटेन तो क्या पूछ रहा है दक्षन में अवस्थित है और पस्चिम से पूर्व याने कि यह आपका हो गया वेस्टन और यह हो गया इस्टन मतलब यह इस तरफ से इस तरफ विस्तारित है तो बिलकु चलें आगे देखते हैं निम्नमक में से कौन सा सहर भारतिय मानक समय IST के जो है सबसे निकटतम है क्या IST याने की Indian Standard Time जो होता है इसके सबसे निकट में है सबसे पास में है तो मैंने आपको बताया था जैसे हमारा जो देश है इसमें हमने किसको साड़े ब्यासी डिगरी मतलब साड़े ब्यासी डिगरी जो रेखा है इसको हमने क्या माना हुआ है इसी से हम अपने भारत देश का समय जो है क्या करते है यह हमारा मानक समय है और मैंने आपको क्या बताया मैंने आपको बताया हमार मद्पृदेश जो है इसकी भोगोलिक इस्थिती क्या है 216 26 36 74 09 82 48 क्या है 82 48 तो अब अगर मैं बात करूँ हमारा मद्पृदेश जो है इसके अगर मैं देशांत्री विस्तार की बात करूँ तो जो यहां से सबसे पास में आ रहा होगा वही वाला जिला होगा यहां पर जो बात करें तो वो हमारे बघेलखंग क्या है यह हमारा रीवा हो जाएगा तो इसका प्रदेश की भगोलिक इस्तिती अगर हम उत्तरी अक्षान तो बात करें तो पूर्वी देशांतर की बात करें तो इस इस्तिती के अनुसार मद्रदेश रीवा का सबसे या फिर रीवा जो है या मद्रदेश का या भारती मानक समय जो हमारा रेखा है इसका क्या है सबसे निक गाट जो है महरास्ट चिंदवाडा च्छतीजगर मुरैना राजिस्थान जाबुआ गुजरात कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं अगर आपको मद्दप्रदेश के सभी जिले पता हैं बहुत अच्छे से और आपको यह पता है कि मद्दप्रदेश के वे कौन-कौन से जिले है चलो इसको भी देख लेते हैं इसको भी यहाँ पर समझ लेते हैं चलिए ठीक है यह हम यहाँ पर बनाते हैं हमारे प्यारे मद्दप्रदेश को ठीक है यह हमारा क्या हो गया यहाँ पर एक जिला है जिसका नाम है मुरैना क्या नाम है मुरैना और यहीं पर एक जिला है जि पढ़ेगा समझाने के लिए तो पहले यहां पर हो गया क्या आपका जाबगा और यहां पर इसी के नीचे है क्या अली राजपुर क्या है अली राजपुर और यहां पर क्या हो गया यहां पर हमारा हो गया बाला घाट क्या हो गया बाला घाट हो गया ठीक है तो मुरैना जो ह इसकी सीमा दो राज्यों को लगती है यहां से यूपी को लग गई यहां से राजस्थान को लग गई शिप्पुरी जो है यहां से यूपी को लग गई यहां से राजस्थान को लग गई फिर हमारा जो जाबवा जिला है इसकी सीमा राजस्थान से लग गई और गुजरात से लग गए अली राश्पूर जो है इसकी सीमा गुजरात और महराश्ट से लग गए बाला घाट जो है इसकी सीमा हमारी महराश्ट और इदर चत्तिसगर से लग गए हरा तो इस तरीके से जब हम पढ़ते हैं इस तरीके से जब हम देखते हैं हम जो है चीजों को जो है बहुत समझते हैं कि भाई इस मैप को हम बहुत अच्छे से समझेंगे तो हमारे आंसर करेक्ट होंगे अब मिलाते हैं तो बाला घाट महरास्ट विलकुल ठीक है छिन्दवाडा जो है चत्तीजगड मुरेना जो है राजस्थान से जाबुआ जो है यह आपकी कहाँ से गुझरास्थ से लगती है मतलब इसका अंसर कौन सा हो जाएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा भी हो जाएगा याने की जो आपका चिन्दवाडा है इसकी सीमा थोड़ी लग रही है चिन्दवाडा जिले की सीमा जो है चतीजगड को नहीं चूती है बलकि महराष्ट को चूती है इसलिए से सभी जोड़े क्या है यहाँ पर सही हो जाएंगे तो इस प्रकार से हमने पढ़ा और हमको अगर याद है कि मद्दवर्देश के ऐसे कौन-कौन से जिले है जिनकी सीमा दो राज्यों को इस पर्ष करती है तो ये भी आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए अगला प्राशन हम देखते हैं और समस्ते हैं हमारा अगला प्राशन जो है हमसे क्या पूछ रहा है ये पूछ रहा है कि मद्दवर्देश का छेतरफल कितना है भाई मद्द प्रदेश का छेत्रफल अब मद्द प्रदेश के छेत्रफल की बात तो करना ही है लेकिन हमने कई बुकों में पढ़ा है कि मद्द प्रदेश का छेत्रफल 3,8,252 किलो मीटर है या वर्ग किलो मीटर है माफी चाहूंगा ठीक है और कई वुकों में हमने पढ़ाए कि मद्द प्रदेश का छेतरफल 3,8,245 वर की किलो मीटर है तो भाई ये क्यों वाई ऐसा क्यों होता है ऐसा अलग-अलग डेटा क्यों दिया गया है देखिए इसके पीछे का मैं कारण आज आपको बताए देता हूँ आप सभी को पता है 1 नमबर सन 2000 क्या 1 नमबर सन 2000 मद्द प्रदेश जो है इसका विभाजान हो गया एक नया राज्य बन गया जिसे हम 36 गड़ के नाम से जानते हैं तो जब 36 गड़ के साथ में हमारा विभाजान होआ तो एक वैली है जिसे हम किरार घाटी वैली बोलते हैं क्या बोलते हैं किरार घाटी वैली बोलते हैं MPPSC का पूछा गया आपका ये कोस्चन है किरार घाटी विवाज जो है ये मद्द प्रदेश और किसराजी के बीच में है तो मद्द प्रदेश और 36 गड़ के बीच में ये साथ वर्ग किलोमीटर का कौन सा 7 वर्ग किलोमीटर का किरार घाटी डिस्प्यूट है इसी वज़े से कई बुकों में हमें क्या मिलता है मद्ध प्रदेश का जो शेतरफल है ये 3,8252 मिलता है कहीं 3,8255 मिलता है ठीक है चलिए और भारत का किता है तो 32,87,263 वर्ग किलोमीटर ये हमारे भारत का छेतरफल है मद्द प्रदेश इसका कित्ता नौद असमलब 38% जो है इसको क्या करता है occupy करता है तो ये सारी चीजे भी हमें याद रखनी है 38,252 करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा वहीं अगर हम बात करें तो नौद असमलब 38% जो है ये हमारे मद्द पिरदेश के पास है और राजिस्थान के बाद मद्द प्रदेश देश का दूसरा सबसे बड़ा छेतरफल वाला मद्द भारत का पथार प्रदेश के कितने प्रतिशत भागों में विस्तरत है अब देखे ये question जो है यह question आप से यहाँ पर tough हो गया यहाँ पर question अब आप से यह पूछ रहा है कि जो मद्ध भारत का पठार है इसके पास कितने प्रतिशत एरिया है तो इसके लिए तो आपको पूरे particular जितने भी पठार है और जितने बहुते भागों में प्रभागों में मद्ध प्रदेश को बाटा गया है उसको आपको समझना होगा जैसा हमने पढ़ा साथ हो गया अब इन सभी साथों को क्या देखना पड़ेगा प्रतिशत देखना पड तो मद्ध भारत का पठार मद्ध उत्तपचे प्रदीश का भाग है 10.6 प्रतिशत भाग पर जो है यह विस्तरत है और इसका छेतरफल कितना है 32,896 वर किलोमेटर कितना है 32,896 वर किलोमेटर जो है यह क्या है इसका छेतरफल है तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 10.6 प्रतिश जो है यह इसका correct answer हो जाएगा सही उत्तर यह हमारा हो जाएगा अगला प्रस्ण देखते हैं प्यारे साथियों अगला प्रस्ण हम से क्या पूछ रहा है अगला प्रस्ण यहां पर हमसे पूछ रहा है कि मद्ध भारत के पठार के अंतरगत निम्न में से कौन सा जिला शामिल मद्ध भारत की बात कर रहा है और यह पूछ रहा है कि कौन सा जिला इसमें शामिल नहीं है तो इंदोर नहीं है भिंड नहीं है ग्वालियर नहीं है शिप्पुरी नहीं है लेकिन अगर थोड़ा हमें मद्ध प्रदेश बहुत अच्छे से याद हो मद्ध प्रदेश के ज किसका है, मालवा का जो हमारा पठार है, यह इसका पूर्शन है तो यहां पर आंसर इसका क्या होना चाहिए यहां पर इसका आंसर इंदोर होना चाहिए और तीन जिले जो है यह बागी के मद्धभारत पठार के हिस्से हैं, ठीक है? झाल, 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 झाल